Hello everyone, Z N classes में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ रहे हैं बीए पार्ट थर्ड यानी B A final year, B A third year का hindi literature का पेपर, जो कि पेपर फर्स्ट है, अद्यतन काव्य। ये पेपर दो हज़ार बाईस में आया था। इस वीडियो में हम जानेंगे कौन कौन से क्वेश्चन इस साल के लिए इम्पोर्टेंट है और क्या पेपर का पैटर्न रहता है। तो देखते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताऊं, इसके लिए पचहत्तर नंबर आपको मिलेंगे। पचहत्तर नंबर का पेपर होगा, तीन घंटे का समय मिलेगा, सभी प्रश्नों के उत्तर आपको देने होंगे। पहला जो है खंड, पहला जो क्वेश्चन स्टार्ट होगा वो होगा वास्तुनिष्ठ प्रश्न से। पहला खंड आप बोल सकते हैं वास्तुनिष्ठ प्रश्न का होने वाला है। दस प्रश्न होंगे, एक नंबर का एक क्वेश्चन, इस हिसाब से दस क्वेश्चन दस नंबर के हो गए। पहला क्वेश्चन की ओर देखते हैं। आगे की कविता ये दीप अकेला उनके किस काव्य संग्रह में है? तो सीधे आंसर मैं बताता हूँ, वीडियो लंबी ना हो इसलिए, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा बाब बाबरा अहेरी। नेक्स्ट है शमशेरा बहादुर सिंह के शमशेर बहादुर सिंह के काव्य संग्रह बात बोलेगी का प्रकाशन किस वर्ष में हुआ? तो इसका सही आंसर जो है किस वर्ष में हुआ था? उन्नीस सौ इक्यासी में हुआ था। वर्ष उन्नीस सौ ग्यारह इस दृष्टि से महत्वपूर्ण है कि इस वर्ष में जन्म लिया, किस किस ने जन्म लिया, इसके सारे ऑप्शन पढ़ने पड़ेंगे। अजय ने, रामशेर बहादुर सिंह ने, नागार्जुन ने या उपयुक्त सभी ने? तो उपयुक्त सभी ने लिया था जन्म। भवानी प्रसाद मिश्र का पहला काव्य संग्रह है। भवानी प्रसाद मिश्र का पहला काव्य संग्रह कौन सा है? तो गीत फरोश उनका पहला काव्य संग्रह है। नेक्स्ट है मुक्तिबोध की कवियों कविताओं के कालजयी संकलन चांद का मुंह टेढ़ा है के संपादक थे, ये मुक्तिबोध ही इसके संपादक थे। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सात, इनमें से धर्मवीर भारतीय की रचना नहीं है। ठंडा लोहा, सात गीत वर्ष, देशांतर, ये सारे धर्मवीर भारतीय की ही रचना है, अनुप्रिया नहीं है। नरेश मेहता किस सप्तक के कवि हैं? तो ये दूसरा सप्तक के कवि हैं। नागार्जुन का पहला काव्य संग्रह है युगधारा। नेक्स्ट, केदारनाथ अग्रवाल अपनी साहित्यिक यात्रा के प्रारंभिक दौर में किस उपनाम से कविताएं लिखते थे? तो ये नाथ के नाम से कविताएं लिखते थे। मत कहो आकाश में कोहरा घना है, ये किसी की व्यक्तिगत आलोचना है, किस रचनाकार की पंक्तियां हैं? ये है दुष्यंत कुमार की। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। खा क्वेश्चन आएगा आपका, किन्हीं पांच प्रश्नों के उत्तर देने हैं जो कि लघु उत्तरीय होंगे।
पांच प्रश्न पाँच नंबर के यानी पच्चीस नंबर का हो गया। पहला क्वेश्चन, केदारनाथ अग्रवाल की रचनाओं का उल्लेख कीजिए, पढ़ लेना इसको, बहुत इंपॉर्टेंट। केदारनाथ अग्रवाल के काव्य की भावपक्षीय विशेषताएं लिखिए। शिव मंगल सिंह सुमन का संक्षिप्त जीवन परिचय लिखिए, अच्छा क्वेश्चन है। शिव मंगल सिंह सुमन की काव्य भाषा का पर प्रकाश डालिए। दुष्यंत कुमार की कविताओं का मूल स्वर क्या है? दुष्यंत कुमार की रचनाओं का नाम उल्लेख कीजिए। तीनों क्वेश्चन पढ़ लेना, अच्छे क्वेश्चन हैं। इनमें से पांच ही क्वेश्चन आपको करने होंगे। नेक्स्ट आ जाता है, निम्नलिखित गद्यांशों में से किन्हीं दो की व्याख्या कीजिए। अब देखिए दो की व्याख्या करनी, पाँच नंबर का एक, इसलिए दस नंबर का दूसरा क्वेश्चन आपका हो जाएगा। इसमें गद आपका पद्यांश दे रखा है, जैसे यहाँ से शुरू हुआ है यहाँ तक है, तो इसमें आपको इसकी व्याख्या करनी है, किन्हीं दो की करिए। एक ये दे रखा है, एक यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक, किसी भी दो की आपको व्याख्या करनी है। नेक्स्ट आ जाता है निम्नलिखित पद्यांशों में से किन्हीं दो की व्याख्या कीजिए। फिर आपको देखिए ये दे रखा है, यहाँ से यहाँ तक के जो पद दे रखे हैं, इनकी किसी दो की व्याख्या आपको करनी है, जो कि पाँच नंबर का एक होने वाला है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है वो देख लीजिए आप। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, ये भी एक देखिए पैराग्राफ दे रखा है। उसके बाद आ जाता है प्रयोगवाद के प्रवर्तक के रूप में अगय की का मूल्यांकन कीजिए। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। अथवा में दे रखा है नागार्जुन सच्चे अर्थों में जन कवि हैं, स्पष्ट कीजिए, भी पढ़ के जाइए। मुक्तिबोध के जीवन दर्शन और काव्य दृष्टि पर प्रकाश डालिए। अथवा में क्वेश्चन दे रखा है नरेश मेहता के काव्य के संवेदना और शिल्प पक्ष की सौदाहरण विवेचना कीजिए। अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही ज़्यादा कि दस दस नंबर में क्वेश्चन है। ये मैंने आपको पूरा पेपर बता दिया है, जो कि पेपर आया था दो हज़ार बाईस में B A third year final year का hindi literature paper first है, अद्यतन काव्य। मुझे उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।